हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका Sujay Infotech में। मैं हूं सुजय और आज के इस वीडियो में हम लोग बात करेंगे बिहार राज्य सरकार द्वारा जितने भी बिहार के राशन कार्ड धारक हैं उनके अकाउंट में 1-1 हज़ार रुपया इस कोरोना वायरस के महामारी और लॉकडाउन की स्थिति को देखते हुए उनको सहायता भत्ता के रूप में बिहार सरकार द्वारा 1-1 हज़ार रुपया सीधे उनके बैंक खाते में DBT यानी कि आधार कार्ड के थ्रू दिया जा रहा है। इसी का रजिस्ट्रेशन हो रहा है। तो आज की इस वीडियो में हम यही बताएंगे कि अगर आप बिहार के हैं तो इस लाभ को कैसे पा सकते हैं। 1-1 हज़ार रुपया बिहार सरकार द्वारा जो कोरोना सहायता और लॉकडाउन की स्थिति में जो स्थिति उत्पन्न हुई है उन सभी बिहार के राशन कार्ड धारकों के लिए बिहार सरकार ने यह फैसला किया है कि उनके खाते में सीधे 1000 रुपया ट्रांसफ़र किया जाएगा सहायता के रूप में। तो आप इस रुपये का लाभ कैसे उठा सकते हैं यही जानेंगे आज के इस वीडियो में। तो चलिए शुरू करते हैं। इसके लिए आपको गूगल में जाकर के सर्च करना होगा epds.bihar.gov.in, इतना सर्च कर सकते हैं, अन्यथा हम इसका लिंक अपने इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में डाल देंगे, आप डायरेक्ट वहां से भी एक्सेस कर सकते हैं। जैसे ही आप इस पेज पर आइएगा तो नीचे एक यहाँ पर आप रेड कलर में देख सकते हैं लिखा हुआ है, यहाँ पर हम आपको दिखाने की कोशिश करते हैं, लिखा हुआ है कोविड-19 सहायता राशि प्राप्त करने हेतु आधार और मोबाइल अपडेट के लिए यहाँ क्लिक करें। फिलहाल ये छोटा छोटा दिख रहा है, यहाँ पर है, आप देख सकते हैं। तो सिंपल आपको यहाँ पर क्लिक करना है। आप इसे अपने मोबाइल फ़ोन या लैपटॉप के थ्रू भी कर सकते हैं। तो चलिए हम यहाँ क्लिक करते हैं। चलिए, जैसे ही आप क्लिक करेंगे तो आपके सामने कुछ इस तरह के प्रोसेस देखेगा आपके स्क्रीन पर। और यहाँ पर लिखा हुआ है कोरोना वायरस कोविड-19 के बढ़ते संक्रमण तथा लॉकडाउन की स्थिति से निपटने के लिए राज्य सरकार द्वारा खाद्य सुरक्षा अधिनियम के अंतर्गत आच्छादित सभी राशन कार्ड धारकों को कोरोना सहायता के रूप में 1000 रुपया प्रति परिवार की दर से सीधे उनके बैंक खाते में DBT के माध्यम से भुगतान किया जा रहा है। और नीचे लिखा हुआ है राशन कार्ड का नंबर यहाँ डालें और सर्च करें। तो हम यहाँ पर डालते हैं अपना राशन कार्ड का नंबर और उसे सर्च करते हैं और आगे की प्रोसेस आपको दिखाते हैं। जैसे ही आप अपना राशन कार्ड नंबर डाल करके सर्च करेंगे तो आपके सामने यहाँ राशन कार्ड धारक का 4 लेटर नाम दिखाया जाएगा। जैसा कि यहाँ पर आप देख सकते हैं, यहाँ पर इस राशन कार्ड नंबर का जो राशन कार्ड धारक है उनका नाम का 4 लेटर दिखाया जाता है। तो आप यहाँ मिलान कर सकते हैं कि यह राशन कार्ड सही है या गलत है। उसके बाद नीचे आप देख सकते हैं यहाँ पर लिखा हुआ है कृपया राशन कार्ड धारक अपना मोबाइल नंबर दर्ज करें। तो सिंपल यहाँ पर आपको डालना है अपना मोबाइल नंबर और इस सेंड OTP पर क्लिक करना है और जो OTP आएगा उसे इंटर करना है। तो चलिए हम यहाँ अपना मोबाइल नंबर डाल करके OTP मंगाते हैं, उसके बाद आगे की प्रोसेस फिर आपको बताते हैं। तो हम यहाँ डाल लेते हैं अपना मोबाइल नंबर।
जैसे ही आप सेंड OTP पर क्लिक करेंगे तो आपके सामने कुछ इस तरह से दिखाया जाएगा और यहाँ पर दिखाया जाएगा आपका मोबाइल नंबर जो भी आपने डाला होगा। ध्यान रहे आपको वही मोबाइल नंबर डालना है जो कि आपके बैंक अकाउंट से लिंक हो और आपका बैंक अकाउंट आधार कार्ड से लिंक हो। तो ये तीन बात आपको ध्यान रखना है। फर्स्ट ऑफ ऑल आपका मोबाइल नंबर आपके आधार से लिंक हो और आपका आधार आपके बैंक से लिंक हो, तभी आप DBT के चलते अपना पैसा पा सकते हैं। और साथ में ये तो लिंक कर ही रहे राशन कार्ड, तो ये तीन बातें आपको ध्यान रखनी है। यहाँ पर जो मोबाइल नंबर आप डाले होंगे मोबाइल नंबर दिखाया जाएगा और यहाँ पर OTP inter OTP लिखाया जाएगा। तो सिंपल आपको यहाँ पर अपना OTP दर्ज करना है और इस कैप्चा कोड को यहाँ पर ऐड करके नेक्स्ट पर क्लिक करना है इसे सर्च करे पर। उसके बाद आपके सामने कुछ इस तरह के प्रोसेस खुल के आएगा कि आपका जो OTP है वो मिलान कर लिया गया है। 1000 रुपया सफलतापूर्वक हस्तांतरण के लिए आप अपने बैंक को, अपने आधार कार्ड को बैंक खाते से लिंक करें। इसके बाद आप निश्चिंत रहें, आपका आधार कार्ड अगर आपके बैंक से लिंक है और आपका मोबाइल नंबर आपके आधार से लिंक है तो आपके अकाउंट में 1000 रुपये ट्रांसफ़र हो जाएंगे। तो इसी तरीके से आप इस योजना का लाभ ले सकते हैं जो कि बिहार सरकार द्वारा इस कोरोना की स्थिति में दिया जा रहा है। तो आज के लिए इतना ही, मिलेंगे फिर अगले वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।